किशनगंज एसपी की अनुशंसा पर पूर्णिया आईजी ने सर्किल इंस्पेक्टर समेत सात पुलिसकर्मियों को कर्तव्यहीनता के आरोप में निलंबित कर दिया, लाइन हाजिर कर दिया है। दरअसल छापेमारी करने के दौरान गई सर्किल इंस्पेक्टर सहित अन्य पुलिसकर्मी मौका वारदात से अपनी जान बचाने के लिए फरार हो गए थे। इसी मामले में एसपी कुमार आशीष ने कार्रवाई की है। तो पुलिसकर्मियों पर कर्तव्यहीनता का आरोप लगा। आपको ये बता दें चले कि किशनगंज के जो थानाध्यक्ष अश्विनी कुमार की जो मौत हुई थी पश्चिम बंगाल में, और उसके बाद इन तमाम पुलिस अफसरों पर कर्तव्यहीनता का आरोप लगा है, क्योंकि उस वक्त अगर इन पुलिसकर्मियों का साथ उन्हें मिलता तो शायद उनकी जान बच जाती। लेकिन अब बड़ी कार्रवाई की गई है एसपी के तरफ से। सर्किल इंस्पेक्टर समेत जितने भी कर्तव्यहीनता के आरोप में जो पुलिसकर्मी पाए गए हैं उन सभी को निलंबित कर दिया गया है और लाइन हाजिर कर दिया गया है। दरअसल ये पूरी टीम छापेमारी करने गई थी और इस दौरान सर्किल इंस्पेक्टर सहित अन्य पुलिसकर्मी मौका वारदात से अपनी जान बचाने के लिए फरार हो गए थे और इसी मामले में एसपी कुमार आशीष ने कार्रवाई की है। सर्किल इंस्पेक्टर समेत जो भी इस मामले के कर्तव्यहीनता के आरोपी पुलिसकर्मी है उन सबको निलंबित कर लाइन हाजिर कर दिया गया है। तो छापेमारी के दौरान फरार हो गए थे ये पुलिसकर्मी जिन्हें सस्पेंड कर लाइन हाजिर किया गया है। सर्किल इंस्पेक्टर के साथ साथ जितने भी पुलिसकर्मी हैं इन सभी को निलंबित कर लाइन हाजिर किया गया है और इन तमाम पुलिसकर्मियों को पूर्णिया आईजी ने सर्किल इंस्पेक्टर समेत पूरे पुलिस टीम को कर्तव्यहीनता के आरोप में निलंबित कर लाइन हाजिर किया। और उस वक्त अगर ये साथ होते तो शायद थानाध्यक्ष अश्विनी कुमार की मौत नहीं होती। और इस वक्त हमारे साथ किशनगंज से संवाददाता फोन लाइन से जुड़ चुके हैं। शशि, बड़ी कार्रवाई की गई है किशनगंज मामले पर कर्तव्यहीनता का आरोप में सर्किल इंस्पेक्टर समेत जो भी पुलिसकर्मी है जो कर्तव्यहीनता का आरोप उन पर लगा है उन सबको निलंबित किया गया है। क्या पूरी अपडेट जानकारी मिल पा रही है और कौन कौन लोग इसमें शामिल है, कौन कौन पुलिसकर्मी इसमें है?
जी जी, अभी अपडेट मिली है कि किशनगंज पुलिस अधीक्षक कुमार आशीष की अनुशंसा पर आईजी पूर्णिया के द्वारा सात पुलिसकर्मियों को निलंबित कर लाइन हाजिर कर दिया गया है, जिसमें एक सर्किल इंस्पेक्टर और कांस्टेबल शामिल है।
शशि, इस मामले में आगे की कार्रवाई क्या की जाएगी, क्योंकि बहुत बड़ा कर्तव्यहीनता का आरोप लगा है, क्योंकि अगर उस वक्त ये पुलिसकर्मी उनके साथ होते तो शायद थानाध्यक्ष अश्विनी कुमार की जो जान है वो बच सकती थी, लेकिन कहीं ना कहीं इन पर अगर कार्रवाई नहीं हुई, सख्त कार्रवाई नहीं हुई, तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत ही बड़ा गलत मैसेज जाएगा इन तमाम प्रशासनिक महकमों में।
जी जी, आवाज नहीं आ रही, क्या बोल?
शशि, जानना चाहेंगे जो तमाम पुलिसकर्मियों को कार्रवाई की गई है, निलंबित कर उन्हें लाइन हाजिर किया गया है, आगे किस तरह की कार्रवाई इन तमाम पुलिसकर्मियों पर की जाएगी? क्योंकि अगर कार्रवाई नहीं होती है तो कहीं ना कहीं पुलिस महकमे पर एक बहुत बड़ा ये लापरवाही का आरोप भी लगेगा कि ऐसे में अगर पुलिसकर्मी अपने साथी का साथ नहीं देते हैं तो किसी भी वक्त कभी भी पुलिसकर्मी की जान जा सकती है। अगर इन तमाम पुलिसकर्मी उनका साथ मिलता तो शायद किशनगंज के जो थानाध्यक्ष है अश्विनी कुमार की जान बच पाती। आगे किस तरह की कार्रवाई हो सकती है इन तमाम पुलिसकर्मियों पर जिन्हें निलंबित किया गया है?
उनके परिजन परिजन के बड़े भाई ने बताया है कि विभागीय कार्रवाई चलाकर जो भी इसमें लापरवाही बरती गई है उन पर कठोर कार्रवाई की जाएगी।
जी चलिए, शुक्रिया शशि आपका इस खबर पर अपडेट जानकारी देने के लिए। तो बड़ी कार्रवाई की गई है, एसपी आशीष कुमार ने इन तमाम पुलिसकर्मियों को निलंबित करने का जो अनुशंसा है वो किया था, जिसके बाद ये कार्रवाई की गई है और सर्किल इंस्पेक्टर समेत जो भी पुलिसकर्मी अपने कर्तव्यहीनता के आरोप में पाए गए हैं दोषी, उन तमाम पुलिसकर्मियों को निलंबित कर उन्हें सीधा लाइन हाजिर कर दिया गया है।